So hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो इसके पहले हमने इस पेपर का प्री बोर्ड परीक्षा जो माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा ये पेपर हमें भेजे गए हैं, तो इसका हमने पहला पार्ट करा दिया है। ये सेट बी या क्रमांक नंबर दो चल रहा है विषय भौतिकी का। आइए करते हैं। तो पिछली क्लास में मैंने आपको यहाँ तक करा दिया था, आई थिंक यस यहाँ तक, और अभी हमें पार्ट चार से करना है। सही जोड़ी मिलाकर के, सही जोड़ी मिलकर के लिखना है। देखिए सही जोड़ी मिलकर नहीं मिलाकर है, थोड़ी सी हिंदी की अशुद्धियाँ रहे हैं इन पेपरों में, उनको इग्नोर कीजिएगा। देखिए सबसे पहले चुंबकीय प्रेरण, चुंबकीय प्रेरण को बी से शो करते हैं, ओके। और चुंबकीय प्रेरण की जो इकाई होती है वो पूछी गई है, तो इसमें करेक्ट आंसर होगा टेस्ला। मतलब फर्स्ट का है यहाँ पर क्या, डी है, तो फर्स्ट का आंसर डी है, पहले का टेस्ला है। आपेक्षिक चुंबकशीलता देखिए विमाहीन इकाई होती है, क्यों? क्योंकि आपेक्षिक सिंबलशीलता है म्यू आर, सापेक्षिक कह लो या आपेक्षिक कह लो, इक्वल टू म्यू माध्यम बटे म्यू हवा, ओके, इसलिए इसकी कोई इकाई नहीं होती है। चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स और चुंबकीय तीव्रता, दो चीजें यहाँ पर पूछी गई हैं। तो चुंबकीय फ्लक्स की जो है बात की गई है, चुंबकीय फ्लक्स यहाँ पे दिख रहा है अदिश राशि, क्योंकि चुंबकीय फ्लक्स जो होता है वो विद्युत सॉरी वो किसी तल के लंबवत निकलने वाले चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या होती है, इसलिए ये अदिश राशि हुआ करती है। अब इसके बाद है चुंबकीय तीव्रता, तो चुंबकीय तीव्रता की जो इकाई होती है वो क्या होती है, एम्पियर पर मीटर, एम्पियर पर मीटर। और ये खाली है, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए इसका कोई यूज नहीं है यहाँ पे। चलिए अब बात करते हैं खंड आ, मेरे ख्याल से खंड आ तो ऊपर हो चुका है, ये खंड बा होगा, है ना, तो यहाँ पे मिसप्रिंट दिया गया है। चलिए अब इसके बाद बोला गया है कि अल्ट्रा उच्च आवृत्ति की रेडियो तरंगे। देखो भैया अल्ट्रा उच्च आवृत्ति की रेडियो तरंगे, ओहो ये क्या बात है भाई, ऐसा क्वेश्चन आता है क्या? सर्वाधिक आवृत्ति, ऊपर भी लिखा उच्च आवृत्ति तो यहाँ भी सर्वाधिक आवृत्ति। अवरक्त किरणें, अवरक्त किरणें किस प्रभाव को दिखलाती? तो अवरक्त किरणें ग्रीन हाउस प्रभाव को दिखलाती हैं। तो सेकेंड वाले का आंसर क्या हो जाएगा आपके पास में ये हो जाएगा, ठीक है ना, ग्रीन हाउस प्रभाव। अब इसके पास में देखिए गामा किरणें, गामा किरणें जो हैं सेकेंड पार्ट में जो दिया गया है गामा किरणें, ये तो बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है भाई। गामा किरणें तो ऑलरेडी आपके पास में आ, गामा किरणों का जो हो जाएगा वो हो जाएगा सर्वाधिक आवृत्ति। एक मिनट, अब देखिए यहाँ पे एक नई चर्चा शुरू हो गई कि गामा किरणों का ये हो जाएगा। अच्छा अल्ट्रा उच्च आवृत्ति की रेडियो तरंगे, मैंने रेडियो तरंगे पढ़ा नहीं था, माफ कीजिएगा। रेडियो तरंगे भी तो लिखा हुआ है ना, तो रेडियो तरंगों का जो उच्च आवृत्ति की रेडियो तरंगे होती हैं उनका उपयोग किस में किया जाता है? उनका उपयोग होता है टेलीविजन नेटवर्क में। ओके, तो इसका जो सेकंड वाला पार्ट है फर्स्ट का सी हो जाएगा, फर्स्ट का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अवरक्त किरणों का उपयोग किस में होता है? ग्रीन हाउस प्रभाव में होता है। तो जो सेकंड का है उसका हो जाएगा बी, सेकंड का बी हो जाएगा। और जो थर्ड है गामा किरणें, उनकी आवृत्ति सर्वाधिक होती है, तो थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा, सी, डी, सॉरी डी हो जाएगा। मतलब क्वेश्चन बिल्कुल सही है, अपन के थोड़ा पढ़ने में प्रॉब्लम हो गई। सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य का कोई लेना देना नहीं है, उसको कैंसिल कर दो। देखो भाई मैं एक बार फिर से बता देता हूं, देखो अल्ट्रा उच्च आवृत्ति तक मैंने पढ़ा था, रेडियो तरंगे अगर आपने पढ़ ली है तो देखो अल्ट्रा उच्च आवृत्ति रेडियो तरंगे जो होती हैं उनका उपयोग होता है टेलीविजन नेटवर्क में। ओके यस, चलिए तो यहाँ पर आपका ये जो पार्ट है, ये पेपर का ये जो पार्ट हो गया है आपका कंप्लीट, इधर पे अपन ने इसको फिनिश कर दिया है पार्ट नंबर दो। अब चलते हैं, इसको हम करेंगे, ऑब्जेक्टिव वाला पार्ट हो गया, पार्ट वन फिनिश हो गया। अब इसके बाद देखते हैं सब्जेक्टिव वाला पार्ट कैसे करेंगे। सब्जेक्टिव वाले पार्ट में मैंने आपको पूरे चैप्टर्स पढ़ा रखे हैं। तो विद्युत विभव की परिभाषा एवं मात्रक, तो मैंने विद्युत विभव बताया था कि अनंत से किसी आवेश को किसी बिंदु पर लाने में किया गया कार्य विद्युत विभव होता है। इसका फॉर्मूला होता है V equal to W upon Q, और विमी सूत्र इसका बना लीजिएगा। विद्युत क्षेत्र रेखाओं के दो गुण बहुत आसान क्वेश्चन है, ओके। ये धनावेश से निकल करके ऋणावेश पे समाप्त हो जाती हैं, और जहाँ पर ये सघन होती है वहाँ पर क्षेत्र ज़्यादा होता है और कम, जहाँ पर विरल होती है क्षेत्र कम होता है। आपके पास दस, बीस और तीस ओम के प्रतिरोध हैं। पंद्रह ओम का प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए संयोजन बनाइए। तो दस, बीस और तीस का आपके पास प्रतिरोध दिया गया है, तो आपको पंद्रह का प्रतिरोध प्राप्त करना है। तो एक दस का लगाइए, ओके, और साथ में बीस और तीस को मेरे ख्याल से समानांतर आप जोड़ दीजिए, ठीक है ना। तो बीस और तीस का समानांतर निकाल लीजिए, कितना आ जाएगा। हम्म, हाँ, तो बीस और तीस का समानांतर निकाल लीजिए। कैसे निकलेगा बीस और तीस का समानांतर? आपको इस तरीके से one upon R equal to one upon twenty plus one upon thirty, okay. अब इसके बाद आप इसको सॉल्व कीजिए। इसका जो एलसीएम कितना आ रहा है, देखो भाई बीस और तीस का जो एलसीएम आएगा I think sixty आएगा। तो यहाँ पे आ गया तीन और यहाँ पे आ गया दो, ठीक है, okay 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 okay, yes. तो यहाँ पे आ गया अपने पास तीन और यहाँ पे आ गया है दो, तो ऊपर पाँच और नीचे कितना आ गया साठ, तो यानी कि रेजिस्टेंस कितना आ चुका है बारह। तो यहाँ पे तो टोटल बारह आ रहा है, मतलब ये कॉम्बिनेशन आपका नहीं बनेगा। तो ऐसे बदल बदल करके आपका कॉम्बिनेशन बनाना है और पंद्रह ओम का प्रतिरोध आपको प्राप्त करने के लिए आपको संयोजन फाइनली बना करके दिखाना है, ठीक है ना। चलो खैर छोड़ो इसको क्वेश्चन को, आगे बढ़ते हैं। एक, दो और तीन के प्रतिरोध को श्रेणी और समांतर में जोड़ने पर प्राप्त प्रतिरोध का अनुपात, तो एक बार श्रेणी में जोड़ दीजिए और एक बार पैरेलल में जोड़ दीजिए, दोनों का जो अनुपात है वो निकाल करके बता दीजिए कितना आ रहा है। बायोसेवर्ट के नियम के आधार पर विद्युत धारा के मात्रक को परिभाषित करो। तो विद्युत धारा का मात्रक बताना बायोसेवर्ट, तो बायोसेवर्ट का नियम क्या होता है, है ना, B equal to I L B sine theta, है ना, I D L sine theta, sorry, B equal to mu naught upon four pi, okay, I D L sine theta upon R square. तो यहाँ से थीटा को 90 डिग्री ले लो, डी एल की वैल्यू वन ले लो, R equal to one metre ले लो, mu equal to mu upon four pi equal to कितना होता है टेन की पावर माइनस सेवन, तो ये भी टेन की पावर माइनस सेवन ले करके आप इसको परिभाषित कर दो तो आपके पास आ जाएगा इसका बायोट सेवर्ट के नियम के अनुसार में करंट की परिभाषा आ जाएगी, ठीक है ना। चुंबकत्व संबंधी गॉस का नियम, देखो चुंबकत्व संबंधी गॉस का नियम क्या होता है कि एक बंद लूप से गुजरने वाला कुल चुंबकीय फ्लक्स का मान कितना होता है, जीरो होता है, मतलब B dot D S equal to कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है ना। ये चुंबकत्व संबंधी गॉस का नियम है। अच्छा, आठवां क्वेश्चन, एलसीआर परिपथ में अनुनाद की घटना किस स्थिति में हुआ करती, कारण स्पष्ट कर दो भाई। XL equal to XC हो जाता है तो अनुनाद की घटना हो जाती है, इस समय धारा बढ़ जाती है और जो परिणामी जो आपका इम्पिडेंस है होता है जेड की वैल्यू आर के बराबर हो जाती है, ओके? मतलब कि जो प्रतिबाधा होती है वो प्रतिरोध के बराबर हो जाती है। वायुयान की किस दिशा में गति करने पर इसके पंखों के सिरों के मध्य विद्युत वाहक बल प्रेरित नहीं होगा? ओके, अगर वायुयान जो है क्षेत्र के समानांतर गति करेगा, ओके, मतलब कि क्षेत्र के समानांतर, ओके, ये देखिए ये देखिए, ये नॉर्थ है और ये आपके पास में नॉर्थ से साउथ, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। अगर इसी दिशा में क्षेत्र के समानांतर वायुयान गति कर रहा है तो उसमें उसके पंखों पर प्रेरित विद्युत वाहक बल नहीं होगा। चलिए, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी द्वारा प्रतिबिंब निर्माण का किरण आरेख कॉपी करा रखा है मैंने इसको, आप उसको देख करके कर लीजिए मेरे चैप्टर में से। किसी अपवर्तक दूरदर्शी द्वारा अनंत में बनने वाले प्रतिबिंब निर्माण का आरेख बनाइए। अपवर्तक दूरदर्शी, ओके, एक मिनट यार, अपवर्तक दूरदर्शी मतलब कि रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप है। देखिए इसको अब अब ये चीज इस मोमेंट पर आपको करके जाने की कोई जरूरत नहीं। तो जो आर वाला क्वेश्चन आपको दिया गया ना, वही ये आपको रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप आया है। मेरे ख्याल से ये तो सिलेबस में ही थे, था नहीं, या रहा भी होगा तो इतना ज़्यादा फोकस्ड अपन ने किया नहीं है इसको, तो आप ऊपर वाला कर लीजिए क्योंकि संयुक्त सूक्ष्मदर्शी तो लगभग सबने कर रखा है। ओके, लेनार्ड के प्रयोग के अंतर्गत प्रकाश विद्युत धारा और आपतित तीव्रता की मध्य ग्राफ आपको खींचना है। तो प्रकाश विद्युत धारा और आपतित प्रकाश की तीव्रता, तो पता है आपको कि अगर आप तीव्रता बढ़ाते जाते हैं, है ना, तो तीव्रता बढ़ाने से क्या होती है, प्रकाश तीव्रता अगर आप बढ़ाते जाते हैं तो प्रकाश विद्युत धारा जो है बढ़ती जाती है। तो तीव्रता का और, और किस चीज़ का, प्रकाश विद्युत धारा का। तो यहाँ ले लीजिए करंट और यहाँ पर ले लीजिए आप क्या, तीव्रता, ठीक है ना। तो आ, कुछ इस तरीके से इसका ग्राफ देख लीजिए कि करंट का मान जो है, अगर आप तीव्रता बढ़ाएंगे तो इसका मान जो है, धारा का मान जो है लगातार बढ़ता जाएगा। तो समानुपाती होता है, मगर इसमें कुछ फ्रिक्वेंसी का भी टर्म आया करता है, उसको भी आप ध्यान में रखिएगा। तो इसको आप एक बार देख लीजिए, बुक से देख करके इसको बनाइए। ये जो होता है समानुपाती होता है। देखिए प्रकाश विद्युत धारा और आपतित प्रकाश की तीव्रता के मध्य का ग्राफ है ये। चलिए अगला है, लेनार्ड के प्रयोग के अंतर्गत प्रकाश विद्युत धारा और विरोधी विभव का ग्राफ खींचना है। तो विरोधी विभव जो होता है वो न्यूनतम विभव जिसपे प्रकाश विद्युत धारा क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है, है ना। तो ये देखिए यहाँ पर वो न्यूनतम विभव जिसपे प्रकाश विद्युत धारा जीरो हो जाएगी, कुछ इस तरीके से ये एक्सपेरिमेंट जाता है। ये देखिए यहाँ डॉट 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 चला जाएगा और इसके बाद ये कंटिन्यूस हो जाएगा इस तरीके से। यहाँ पे लिख देते हैं हम we not. तो यो न्यूनतम विभव जिस पर ये प्रकाश विद्युत धारा है, आई का मान जीरो हो गया है, तो ये हो गया आपका विरोधी विभव के बीच का ग्राफ। बहुत बढ़िया। बोहर की कक्षा संबंधी क्वांटम प्रतिबंध लिख दीजिए। तो बोहर का क्वांटम प्रतिबंध क्या था कि जो एंगुलर मोमेंटम होता है एल इक्वल टू होता है N H upon two pi, मतलब एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज हुआ करता है, ठीक है। किसी परमाणु की नाभिक का आकार उसकी द्रव्यमान संख्या से किस प्रकार संबंधित है? यस, तो आप इसका फॉर्मूला जो बताया था, बताया था मैंने v is proportional to, है ना, v is proportional to क्या हुआ करता है, देखिए इसको हमने जब सॉल्व किया था, परमाणु का आकार इस प्रोपोर्शनल टू ए, हाँ ये आया था देखिए कि जो उसका आकार होता है वो उसके परमाणु द्रव्यमान के समानुपाती होता है। इसके लिए डेरिवेशन कराया मैंने, आप देख लीजिए। पी प्रकार के अर्धचालक में किस प्रकार तैयार किए जाते हैं, तो प्योर सिलिकॉन में अगर आप त्रिसंयोजी शुद्धि मिला देते हैं तो आप पी प्रकार का चालक कहलाता है। पीएन संधि डायोड में अवक्षय परत किसे कहते हैं? अवक्षय परत जब पी जंक्शन को एन जंक्शन के साथ मिलाया जाता है तो दोनों के मिलने से एक परत तैयार होती है जिसमें ना इलेक्ट्रॉन होते हैं ना होल होते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और होल जो गतिमान होते हैं, आवेश होते हैं, वो एक दूसरे को समाप्त कर देते हैं और केवल यहाँ पर केवल एक खाली लेयर बन जाती है, इसको बोलते हैं, जिसमें कोई प्रकार किसी प्रकार का आवेश नहीं होता, उसको हम बोलते हैं क्या? अवक्षय परत। माइनस पाँच और प्लस पाँच के दो आवेश एक दो मीटर की दूरी पर रखें, इनके बीच आकर्षण बल की गणना, तो न्यूटन का फॉर्मूला लगा दीजिए, आकर्षण बल आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, एक मीटर खोखले चालक को एक कुलाम आवेश दिया गया है, गोले के अंदर और बाहर पृष्ठ का विभव ज्ञात कीजिए। तो भाई विभव निकालना है तो V का फॉर्मूला कितना होता है, one by four pi epsilon naught into Q upon R लगा दीजिए। अंदर विभव यही होगा और उसके गोले के अंदर और पृष्ठ पर भी सेम समान विभव आएगा। इलेक्ट्रॉन के अपवाह अनुगमन वेग के लिए विद्युत धारा घनत्व में संबंध स्थापित कीजिए। भाई किसमें? अनुगमन वेग V और I D. Okay, तो देखिए I equals to क्या होता है, N E A V D, ये संबंध आपको स्थापित करना है। तो एक चालक ले लीजिए और उसके चालक का इस्तेमाल करके ये संबंध स्थापित कर दीजिए। एन सेलों में श्रेणीक्रम संयोजन में तुल्य प्रतिरोध के लिए सूत्र ये मैंने करा रखा है। एन सेलों का श्रेणीक्रम संयोजन ये कब महत्वपूर्ण होता है ये भी बताया था मैंने, जब बाह्य प्रतिरोध कम होता है और आंतरिक प्रतिरोध क्या हो करता है, सॉरी बाह्य प्रतिरोध ज़्यादा होता है और आंतरिक प्रतिरोध कम होता है, तब यह फायदेमंद होता है। दोनों चीज़ें मैंने बताई थी। अब पंद्रह मीटर लंबे इतने प्रस्कात के तार का प्रतिरोध इतना मापा गया, तार की प्रतिरोधकता ज्ञात कीजिए। तो R equal to rho L upon A का फॉर्मूला लगा करके आप फॉर्मूला ज्ञात कर लीजिए। पाँच वे बल विद्युत वाहक बल वाली बैटरी दस ओम के किसी प्रतिरोधक से संयोजित है। यदि परिपथ में धारा का मान जीरो पॉइंट फोर एम्पियर हो तो, तो चलिए भाई क्या लगना है, F V equal to E minus I into R, ठीक है ना। तो आपको आंतरिक प्रतिरोध सॉरी स्मॉल are निकालना है, यहाँ पे क्या निकालना है आपको स्मॉल are, ठीक है ना। तो पाँच वोल्ट विद्युत वाहक बल ये दिया है, ठीक है ना, और 10 ओम के किसी प्रतिरोधक से संयोजित है और धारा का मान कितना दिया है 0.4, तो आपको आंतरिक प्रतिरोध निकालना है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको आ, कैसे निकालना पड़ेगा आंतरिक प्रतिरोध। आंतरिक प्रतिरोध निकालने के लिए आप ये वाला फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हैं और दूसरा small R equal to capital R E upon V minus one, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दो फॉर्मूले आपके पास में हैं। तो V निकालने की मैं आपको बात बता दूं, जो कैपिटल V निकलेगा वो I into are से निकलेगा। तो I कितना दिया है यहाँ पे, धारा का मान 0.4 और बाहरी प्रतिरोध कितना दिया है 10 ओम, तो दोनों का मल्टीप्लाई कर दोगे तो 4 एम्पियर की इसमें कुल मिला के चार, चार वोल्ट इसमें वोल्टेज गिर जाएगा। चलो ठीक है, तो ये क्वेश्चन तो आपको करने पड़ेंगे, खुद से करने पड़ेंगे, मैं बस केवल आपको मार्गदर्शन दे रहा हूँ। चलिए अब देखिए, दीवार पर लगे किसी बल्ब का उत्तल लेंस द्वारा तीन मीटर सामने दीवार पर वास्तविक प्रतिबिंब ज्ञात करता है दीवार की अधिकतम फोकस दूरी। तो इसमें सिंपल सिंपल आपको क्या करना है, one upon F equal to one upon V minus one upon U का फॉर्मूला लगा के इसको सॉल्व कर लीजिए।
ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, आपको तरंग दैर्ध्य दी गई है, तो इसमें क्या करता है, beta equal to lambda capital D upon small D का फॉर्मूला लगा लीजिए। इसमें सब कुछ दिया गया है। ये क्या होता है, कैपिटल डी होता है पर्दा जिसको बोल रहा है। झिरी के बीच की दूरी क्या होती है, स्मॉल डी, सबको मीटर में बदल लीजिएगा, आंसर आ जाएगा। अर्ध तरंग दिष्टकारी के रूप में पीएन संधि डायोड का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत कीजिए। परिपथ का नामांकित चित्र बना लीजिए। अर्धतरंग दिष्टकारी देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में ये पक्के से आएगा, very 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 important. Okay then कार्यविधि इसकी बताइए। निवेशी और निर्गत विभव के बीच में समय के साथ परिवर्तन का आरेख तो आपको बनाना है। अर्ध तरंग में देखिए किस तरीके का आरेख बनेगा। ये आपके पास में निवेशी वोल्टेज हो जाएगा, यानी कि इनपुट वोल्टेज, ये समय का ग्राफ है, और इसके बाद में जो निर्गत निकलेगा वो कुछ इस तरीके से निकलेगा, यहाँ खाली यहाँ फिर आ जाएगा, यहाँ खाली यहाँ फिर आ जाएगा, तो ये वोल्टेज होगा। अगला क्वेश्चन है, नैंड गेट से OR gate, AND gate and NOT gate कैसे प्राप्त करते हैं। तो ये सब मैंने अपनी प्लेलिस्ट में बता रखा है, आराम से आप लोग इसको कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 18, प्रत्यावर्ती धारा जनित का वर्णन निम्न बिंदुओं के आधार पर कीजिए। नामांकित चित्र देख लीजिए, उसमें बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर एक कॉइल होती है, यहाँ पर दो मैग्नेट पोल हुआ करते हैं, इसके बाद यहाँ पर क्या लगी रहती है, स्लिप रिंग लगी रहती है। ओके, उसको लगा करके नीचे एक बाह्य प्रतिरोध जोड़ देते हैं और फिर फ्लेमिंग के राइट हैंड नियम के अनुसार ये काम करता है। और इसमें जो रूल लगता है, इसका जो सिद्धांत होता है वो क्या होता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। कार्यविधि तथा प्रेरित विद्युत वाहक बल के तात्क्षणिक मान का सूत्र लिखना है। तो अपने पास वोल्टेज निकालना पड़ता है इसका, तो E इक्वल टू कितना होता है, E naught sine omega T, इसका भी मैंने प्रूफ बता रखा है। प्रेरित धारा का समय के साथ परिवर्तन आरेख, तो इसमें जो धारा होती है, धारा का समय के साथ परिवर्तन भी मैंने बता रखा, वो कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एसी परिपथ में जिसमें केवल प्रेरक है के लिए प्रेरक प्रतिघात का सूत्र स्थापित करना है। मतलब आपको क्या करना है, एसी परिपथ दिया गया है जिसमें प्योर आपके पास में क्या है, कॉइल लगी हुई है, आपको प्रेरक प्रतिघात का सूत्र स्थापित करना। देखो भाई, प्रेरक प्रतिघात का सूत्र केवल लिखा जा सकता है X L equal to omega L. कैसे बनता है ये, जब आप इसको सॉल्व करते हो तो आप इसके पास जब सॉल्व करते हो तो V equal to I naught upon omega L ऐसे कुछ आता है। I naught upon omega L and sine जो भी होता है omega T cos plus pi by two या माइनस पाई बाई टू जो भी होता है, उस पर मैं जोर नहीं दे रहा हूँ। ओके, ये तो लीड करता है, मतलब प्लस पाई बाई टू ही आएगा। ओके, तो यहाँ पे ये देखो आई नॉट अपॉन क्या बनता है, ये ये एक्सएल बनता है। तो इससे पता चल जाता है क्योंकि अपने पास जो वी नॉट होता है वो होता है आई नॉट अपॉन आर, मतलब बी नीचे कुछ ना कुछ तो प्रतिरोध आना चाहिए, तो वो प्रतिरोध यहाँ पर किस रूप में आता है, ओमेगा एल के रूप में आता है। इसी को अपन बोलते हैं प्रेरकीय प्रतिघात, ठीक है ना। फेजर आरेख बनाना है, बना लीजिएगा, मैंने सिखा रखा है कि वोल्टेज लीड करता है, है ना। वी और आई ओमेगा टी के बीच का ग्राफ तो खींच लीजिएगा ग्राफ, सरल सक्ष, ठीक है ना, ये सब कुछ मैंने बता रखा है तो आप लोग बना लेंगे। चलिए, सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता के लिए व्यंजक उत्पन्न कीजिए जबकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने कि चलिए, तो सरल सूक्ष्मदर्शी मैंने बता रखा है। इन्फिनिटी के लिए क्या होता है, इन्फिनिटी के लिए होता है अपने पास डी बाई एफ और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी के लिए होता है m equal to one plus D by F. दोनों मैंने करा रखे हैं, दोनों का। किसी प्रिज्म के लिए अपवर्तन सूत्र स्थापित करो, ये भी मैंने करा रखा है। इसका अपवर्तन सूत्र क्या होता है, mu equal to okay sine of I plus delta M by two upon sine of sine of I plus delta M by two upon sine A by two. Okay, ये कुछ फॉर्मूला इस तरीके का हुआ करता है, है ना। तो इसको आप प्लीज़ रिवाइज कर लीजिए। काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं इस पेपर में, बढ़िया बढ़िया, और बहुत यकीनन कि इसमें से कुछ ना कुछ आपको boardexam में जरूर मिलेगा, खासकर बड़े क्वेश्चंस में आपको पक्के से मिलेगा। तो इसके लिए आपको इसकी पूरी तैयारी करनी पड़ेगी अच्छे से। आपके पास समय है, अभी पूरे दिन लग जाइए और इसके खासकर बड़े क्वेश्चंस की तैयारी कर लीजिए। बड़े क्वेश्चंस जो बाद के हैं, जैसे सरल सूक्ष्मदर्शी इसमें दिया हुआ है, जैसे इसमें प्रिज्म का अपवर्तन सूत्र दिया हुआ है, जैसे इसमें आपका प्रत्यावर्ती धारा जनित्र दिया हुआ है, जैसे आपका प्रेरक कुंडली दी हुई है, ये जरूर आने वाले क्वेश्चन है, इनको अच्छे से तैयार कीजिए, ठीक है ना। क्वेश्चन आपको लेंदी लग रहे हैं बट तैयारी करेंगे तो आसान लगेंगे। Thank you so much, bye bye.